वेलकम बैक वेंस अगेन नोकरीकबर.com ओफिसियल यूटूब चैनल सो फ्रेंट्स आज की स्पीडों में हम बात करेंगे SBI State Bank of India की तरफ से आचुकी साल 2022 के लिए नई सीधी भरती के बारे में जहां पर आप सभी के लिए 2 से 3 तरह की पोश्ट वेकेंसीज पर भरतीयों के ऑफिसियल नोटिविकेशन के साथ साथ आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दे गए हैं दोस्तों आपको आवेदन करने के लिए 25 फरवरी 2022 तक का समय दिया गया है अगर आप लोग इसके बाद अपलाई करेंगे तो लिंक डी एक्टिवेट हो जाएगा और आप लोग अपलाई नहीं कर पाएंगे तो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेश्ट होगी कि अगर आप लोग भी केबल और केबल कक्षा दस्वी बार भी पास हैं और अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की प्राइबेट या सरकारी नोकरी नहीं है और आप सभी का सपना साल 2022 के अंदर एक अच्छी से डिपार्टमेंट को जॉइन करके एक अच्छी सी पोश्ट पर परमनेट जॉब पाने का तो आप लोग अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आखरी तक जरूर देखें वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें आगे हम लोग नोडिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे आपको घर बैठे बिना किसी एक्ष्टा चार्जिस के कैसे आवेदन करना होगा अपने मोवाइल फोन के माध्यम से इसके बारे में पूरी जानकारी प्रोवाइड क अगर आने वाला हूँ तो चले वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी को इस बेकनसी के बारे में कुछ खास बाते बताना चाहूंगा जिसके बारे में आप सभी को जानकारी होनी चाहे ताकि आप लोग बिना किसी डाउट के बीडियो को आकरी तक देख सकें और अपलाई करके एक अच्छे से डिपार्टमेंट पे एक अच्छी सी पोश्ट पर पर्मनेंट सरकारी नोकरी पासकें तो पहली और सबसे अच्छी सबसे बड़ी बात ये कि आपको यहां पे SCO की पोश्टे मिलेंगी और इसके लाबा और इंडिया ल पीमेल यानिकी यहां पे महिला और पुरुस दोनों के टिग्री के केंडिडेट आप एदन कर पाएंगे आपको दो अलग अलग नोडिविकेशन देखने को मिलेंगे जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यहां पे आपका जो सेलिक्शन है वो इंटर्विव के बेस पे होने वाला है बीना किसी परिख्शा के काफी अच्छा है सेलिक्शन प्रोसीजर तो आप लोग एक बार जरूर अपलाई करिएगा इसके लाबा आपका जो यहां पे बीतन वगारे में आगे जानकारी दी जाएगी उसके लिए हमको नोडिवि इसके बाद यहां पे देख सकते हैं आपको यहां पे देखने को मिलेगा डेट 5222 से 25222 इट मेंस कि यहां पे आपका 25 फरवरी आखरी डेट होने वाला है इसके बाद आपको जो चैन है सोर्ट लिस्टिंग और इंटर्व्यू के बेस पे किया जाएगा यहां पे आपको तीन तरह की पूश्टे भी बताएगे हैं यहां पे आप लोग देख सकते हैं सीनियर एक्सक्यूटिब की और पब्लिक रिलेशन के अंदर डिजिटल मार्केटिंग के अंदर और असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट की और यहां पे आपको वेकेंसी भी देखने को मिल ज चीजे यहां पे आपको देखने को मिल जाएंगी स्कॉल करेंगे टोटल आपको तीन पे जो का नोडिविकेशन देखने को मिलेगा अगर आप लोग पोश्ट वाइस यहां पे पेमेंट यानि की सैल्डी देखना चाहते हैं तो यहां पे आप लोग चेक आउट कर सकते हैं सेलेक्षन टोसेस के अंदर यहां पे जो है तो साप साप मिंसन किया गया है कि इस सेलेक्षन बिल भी बेजड ऑन सौर्ट लिष्टिंग एंड इंटर्व्यू यानि कि यहां पे आपका किसी भी तरह का कोई भी एक्जाम नहीं होने वाला है इसके बाद यहां पे हाउट ट यह regular वालों के लिए हैं वो contract वाला था यहां पे आप लोग देख सकते हैं recruitment of specialist cadre officer state bank of India on regular basis state bank of India की तरफ से हैं यहां पे भी आपको assistant manager की vacancy मिल जाएंगी और यहां पे आपको routing and switching के अंदर और यहां पे आपको category wise vacancy भी देखने को मिल जाएंगी maximum age की बात करें तो आपका 40 साल है online return examination का interview यहां पे आपका होना तै हुआ है इसके बाद यहां पे post or undergrad यहां पे आप लोग देख सकते हैं इसके लिए basic education certification और work experience के बारे में जानकारी यहां पे provide कराए गई है आप लोग इसको ध्यान से देखेगा 4 पे जो का notification है यहां पे आपको basic जो है तो 36,000 रुपे प्रोवाइड कराए जाएगा notification में mention किया गया है इसके बाद यहां से नीचे आएंगे तो आपको और भी कई सारी जानकारी मिलेंगी जिसके अंदर यहां पे बोला गया है कि this selection will be on the basis of online written test and interview के base पे आप सभी का chain होना है जिसमें written test का यहां पे जो 75% weightage रहेगा और interview का 25% यहां पे weightage होने वाला है इतनी जानकारी काफी है इसके अलाबा जो आगे की जानकारी है वो official website पे चलके देखने वाले हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं SPI यानिकी State Bank of India की तरफ से आचुकी नई CD 2022 भरती के बारे में इसके अलाबा यहां पे देख सकते हैं 36,000 रुपया आपका starting का बेतन रहेगा जो की अभी मैंने notification में आपको दिखाया है इसके अलाबा यहां पे exam नहीं होना है एक notification के अंदर second जो notification में पोश्चते हैं उसके लिए आपको exam कम interview qualify करना होगा जिसमें exam का weightage 75% है और 25% interview का weightage होने वाला है इसके अलाबा दोनों यह notification में आपको apply करने के लिए 25 फरवरी 2022 तक का समय दिया गया है आप लोग घर बैठे अपने mobile phone के माध्यम से online forum fill up कर सकते हैं जैसे करना इसके बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी पर अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया तो कर ले और bell notification को भी ज़रूर on करे चले चलते हैं आज के अपने main topic और official website पर जहाँ पे आपको सारे के सारे important links मिलने वाले हैं दोस्तों आपको आवेदन करने का notification डाउनलोड करने का और बाकी सारे detail में जानकारी देखने का link वीडियो के description में और आप लोग जहाँ पे comment करते हैं first comment के अंदर पिन कर दूँगा तो click करके this page पे आप आएंगे यहाँ पे आने के बाद आप लोग देख सकते हैं SBI यानि की State Bank of India Online Forum आचुके हैं 2022 के लिए अधिक जानकारी के लिए आप लोग link working.org की website पे जा सकते हैं इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं various number vacancies मिल जाएंगी जहाँ पे आपको marketing executive की senior executive और assistant vice president के सार्थ 25 February 2022 की रखी गई है इसके बाद आपकी age है जो कि यहाँ पे maximum 40 year होनी चाहिए और आपका जो application fee से यहाँ पे ध्यान रखेएगा जर्नल OVC का 750 रखेगा बाकी अगर आप लोग SCHDPH किसी भी category की महिला उमीदवार है तो आपको यहाँ पे कोई भी application सुलकन नहीं लगेगा देन यहाँ पे top 5 government job today की बात करें तो click here पे click करके आप लोग जिस किसी भी government job के लिए लेस्वेल हैं आप एधन कर पाएंगे इसके बाद यहाँ पे आपका organization जो की SBI यानि की State Bank of India होने वाला है दिन बात करें वेकेंसी distribution के बारे में यानि की आप लोग कौन कौन से राज्यों से apply कर पाएंगे तो All India Level की job आ चुकी है आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेधन कर सकते हैं जिन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा salary के बारे में salary आपका पर एनम में 10 लाख से लेकर 19 लाख रखा गया है इसके बाद education है जहाँ पे आपका 10-12 degree master degree होगा तो आप लोग अलग-अलग post vacancies के लिए apply कर पाएंगे इसके बाद है कैसे आपको आवेधन करना है तो वीडियो के description में आपको link मिल जायागा जहाँ पे click करके आप लोग 25 February 2022 तक apply कर पाएंगे आपका जो चयान है वो interview के base पे होने वाला है साथ में आपको short listing भी होगी इसके बाद यहाँ पे आपका important link है जहाँ पे आपको notification first और notification second मिल जाएगा साथ में official website मिल जाएगी और apply करने का link भी मिल जाएगा notification download करने के लिए आपको download notification first पे click करना होगा जैसे click करेंगे download की button आपके सामने आएगी और download की button पे click करके अपना notification किसी भी PDF reader की मदद से आप लोग open कर पाएंगे मेरा notification open हो चुका है सेम प्रोसेस होगी second notification के लिए इस पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे download की बटन आएगी और download की बटन पे क्लिक करके आप लोग अपना notification open कर सकते हैं इसके लाबा यहाँ पे apply करने के लिए आपको apply online की बटन मिल जाएगी आपको इस पे एक बार क्लिक करना होगा apply करने के लिए आप लोग official website पे भी जा सकते हैं कापी easy है और इसके लाबा यहाँ पे आपको अगर login किया हुआ है तो यहाँ पे login कर सकते हैं registration चीए तो यहाँ पे आप लोग registration भी कर सकते हैं इसके लाबा अगर कोई जानकारी चीए तो आप लोग comment कर सकते हैं वीडियो को like कर सकते हैं कैसे apply करना उसके बारे में जानना है तो how to apply को जो है तो download करके इसमें से current vacancies वाले page पे आपको जाके apply करना होगा इसके अलाबा आपको बता दे कि अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आवेदन करने की वीडियो अपलोड करूँ तो इस वीडियो के लिए 300 like का target है जितना जल्दी हो सके complete करें ताकि आपको आवेदन करने की वीडियो timely मिल सके मिलते हैं अगली update के साथ next वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद